जय हिंद, आप सभी का Rojgar Tv में स्वागत है। मुख्यमंत्री maiya samman yojana को लेकर एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। अगर आपके अकाउंट में 31 अगस्त तक पैसा नहीं आता है तो आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पर मैं आपको विस्तार से बताऊंगा, इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। देखिए, मान के चलिए कि आपने फॉर्म भी बहुत ही अच्छे तरीके से, सही तरीके से भरा था, आपका जो बैंक अकाउंट है उसमें आपका आधार कार्ड भी लिंक है, आपका जो बैंक अकाउंट है वह चालू भी है, आपका जो बैंक अकाउंट है उसमें मोबाइल नंबर भी लिंक है, आपने बैंक का जो आपका पासबुक है उसको अप टू डेट भी करा लिया है, लेकिन फिर भी आपने देखा कि आपके अकाउंट में पैसा आया ही नहीं है। 31 अगस्त भी हो गया है, पैसा भी नहीं आया है, तो आप यहाँ पर क्या करेंगे? इस चीज़ को लेकर यहाँ पर मैं आपको हर एक चीज़ विस्तार से बताने वाला हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, 31 अगस्त तक पैसा ना आए तो क्या करें? देखिए, आपको करना क्या है, आपने पासबुक भी अप टू डेट करा लिया है, चाहे आपका किसी भी बैंक का पासबुक हो, चाहे बैंक ऑफ इंडिया का हो, स्टेट बैंक का हो, एक्सिस बैंक का हो, केनरा बैंक का हो, बैंक ऑफ बड़ौदा का हो, पोस्ट ऑफिस वाला हो, ग्रामीण बैंक का हो, पंजाब नेशनल बैंक का हो, इलाहाबाद बैंक का हो, चाहे किसी भी बैंक का हो, आपने सब कुछ करके देखा है, लेकिन आपके अकाउंट में पैसा नहीं आया है अभी तक। तो देखिए, सबसे पहला काम आप लोगों को करना है, ये जो आप लोग देख पा रहे हैं एक योजना है, और ये जो योजना है ये तीस अगस्त से, ये 30 अगस्त से शुरू होने वाला है। इस योजना का नाम है आपकी सरकार आपके द्वार। ये जो योजना है 30 अगस्त से शुरू होगा और ये हर एक जिले के, हर एक गांव के, हर एक पंचायत भवन में होने वाला है। मतलब पंचायत भवन में क्या होगा, शिविर लगाया जाएगा जहां पर आप अपने प्रॉब्लम्स को, आप अपने समस्याओं को बोल सकते हैं। जैसे मान के चलिए कि आपका मुख्यमंत्री maiya samman yojana का पैसा नहीं आया है, आप उस चीज़ को बोल सकते हैं कि मेरा पैसा नहीं आया है, मेरा सब कुछ ओके है, फिर भी क्या होगा, ये जो योजना है, इस योजना में क्या होता है, गर्मा गर्म उसी समय एक्शन लिया जाता है। अगर आपके अकाउंट में पैसा नहीं आया है तो उसी समय एक्शन लिया जाएगा। अब देखिए, ये जो योजना है, ये जो योजना है ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, आप लोग देख सकते हैं। और ये जो योजना है कब से कब तक चलने वाली है, आप देख लीजिए। ये योजना 30 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक चलेगी। 30 अगस्त से लेकर 15 सितंबर। इसमें देखिए क्या होगा, देखिए यहाँ पर लिखा गया है, झारखंड मुख्यमंत्री maiya samman yojana के लाभुकों को डीबीटी के माध्यम से राशि का हस्तांतरण। बहुत कोई को मान के चलिए कि 31 अगस्त तक पैसा नहीं मिलता है, तो ये जो योजना है इस योजना के समय भी उनके अकाउंट में पैसा आ सकता है। नंबर एक बात क्या हुआ कि इस योजना के माध्यम से पैसा आ सकता है। लेकिन अगर नहीं आता है ना तो आप क्या करिए, जैसे 31 अगस्त तक आपने देखा आपका पैसा नहीं आया, तो ये जो योजना है आप थोड़ा पता लगा के रखिए कि आपके पंचायत में ये योजना यानी कि आपके पंचायत में शिविर कब लगने वाला है, या फिर आप हमें सब्सक्राइब करके रखिए, जो भी अपडेट आएगा आप लोगों को बताया जाएगा। ठीक है, तो आप पता लगा के रखिए कि आपके पंचायत में कब शिविर लगने वाला है। जब शिविर लगेगा उस समय आप चले जाइए। आपको हो सके जब आप लोग ये वाला मुख्यमंत्री maiya samman yojana का जब आप लोग फॉर्म भर रहे थे तो हो सके आप लोगों को एक तो पर्ची मिला होगा, एक रसीद मिला होगा। अगर रसीद मिला है तो अच्छी बात है, नहीं मिला है तब भी कोई दिक्कत नहीं है। आप या तो रसीद लेके जाइए, ठीक है, या फिर आप अपना आधार कार्ड लेके चले जाइए, या फिर आप अपना राशन कार्ड लेके चले जाइए। तीनों चीज़ से आपका चेक हो जाएगा। रसीद है तो अच्छी बात है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। रसीद नहीं है तब भी चलेगा, आपको घबराना नहीं है। रसीद से भी चेक होता है, आधार नंबर से भी चेक होता है और राशन कार्ड के नंबर से भी चेक होता है। आप लेके चले जाइए वहाँ पे, वहाँ पे चेक होगा। सपोज that कि आपका सब कुछ ओके है, लेकिन फिर भी अगर आपके अकाउंट में पैसा नहीं आया है तो उसी समय आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा। और अगर मान के चलिए कि आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया गया है तो आप दोबारा से फॉर्म भर लीजिए, उसी समय गर्मा-गर्म फॉर्म भरिए, गर्मा-गर्म जमा दे दीजिए। तो देखिए अब आप आगे भी फॉर्म भर सकते हैं। अगर नहीं होता है तो आप क्या करिए, दोबारा से आप लोग फॉर्म भरिए, दोबारा से आप लोग क्या करिए, फॉर्म भरिए। और इस बार जो फॉर्म को भरेंगे अच्छे तरीके से, साफ-साफ एकदम सब कुछ सही सही आप लोगों को भरना है। ये जो फॉर्म है इस फॉर्म को आप लोग कब तक भर सकते हैं ये देख लीजिए। ये हेमंत सोरेन ट्वीट किए हैं और इस ट्वीट में इन्होंने लिखा है कि ये जो फॉर्म है, अगर अभी तक कोई कैंडिडेट है जिन्होंने फॉर्म को भरा नहीं है या फिर जिनका जिनका फॉर्म रिजेक्ट हो गया है, आप यहाँ पर कब तक फॉर्म भर सकते हैं। तो देखिए इसमें लिखा गया है झारखंड मुख्यमंत्री maiya samman yojana यानी कि जे एम एम एस वाई, इसका जो फॉर्म है आप प्रज्ञा केंद्र में दिसंबर माह तक आवेदन जमा कर सकते हैं। यानी आप लोग इस फॉर्म को दिसंबर महीना तक भर सकते हैं। लेकिन मैं तो आपको यही बोलूँगा कि जैसे ही आप लोगों का 31 अगस्त को 31 अगस्त तक आप लोगों का पैसा नहीं आता है तो सबसे पहला काम आप लोग यही करिए, या फिर ये जो आपकी सरकार आपके द्वारा ये जो योजना है, इस योजना में आप लोग फॉर्म को जरूर से जरूर भर दीजिए। और देखिए फॉर्म भरने में ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स अब लग नहीं रहा है। फॉर्म यहाँ पर आपका सबसे पहले तो ऑफलाइन भराएगा, लेकिन उस योजना में आप जब जाएंगे तो आप कोशिश करना कि वहीं पर रह के खुद जल्दी आपके आंख के सामने आप फॉर्म को भरवा लीजिएगा, जिससे आपको जल्दी से बेनिफिट मिलेगा। डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर मात्र आपको चार डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं। पहला डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाना है एक पासपोर्ट साइज फोटो, ये डॉक्यूमेंट्स रेडी रखिए। दूसरा, दूसरा आपको ले जाना है आधार कार्ड का जेरोक्स, आपका जो आधार कार्ड है उसका जेरोक्स ले जाइएगा। तीसरा यहाँ पर चाहिए आपका बैंक पासबुक का जेरोक्स, और चौथा चाहिए आपका राशन कार्ड का जेरोक्स। अब बहुत सारे ऐसे भी कैंडिडेट होंगे जिनके पास राशन कार्ड नहीं है।
यानी कि उनका जो नाम है राशन कार्ड में नहीं है, तो क्या करेंगे? मैंने देखा है बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट जो फॉर्म भरा ही नहीं है, राशन कार्ड में नाम नहीं था तो फॉर्म नहीं भरा है। लेकिन आप लोग ध्यान से सुनिए, आपका नाम राशन कार्ड में हो चाहे ना हो, आप फॉर्म को भर सकते हैं। आप क्या करिए, अगर आपको फॉर्म भरना है तो आप अपने पति का या फिर आप अपने पिता का राशन कार्ड लीजिए और चले जाइए, आप फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर लिखा गया है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, आप देख लीजिए। देखिए इसमें साफ साफ लिखा गया है कि जिस बहन का राशन कार्ड में नाम नहीं है उनके लिए उनके पिता या फिर पति का राशन कार्ड मान्य होगा। यानी अगर आपका नाम राशन कार्ड में नहीं है तो या तो आप अपने फादर का यानी कि पिता का या फिर आप अपने हस्बैंड का यानी कि पति का राशन कार्ड लीजिए और चले जाइए, आपका काम हो जाएगा। और फॉर्म भरने में वोटर कार्ड की कोई आवश्यकता, कोई ज़रूरत नहीं है, वोटर कार्ड नहीं चाहिए। तो देखिए दो ही ऑप्शन आपके पास बचता है। अगर 31 अगस्त तक पैसा नहीं आता तो पहला ऑप्शन है आपकी सरकार आपके द्वार योजना। तो इस योजना के माध्यम से आप लोग करवा सकते हैं और इसी योजना के माध्यम से आप लोग करवा लीजिए। और इस योजना के माध्यम से आप लोग जो अबुआ आवास जो होता है, अगर आपको आवास नहीं मिला है अभी तक तो इसका भी अप्लाई कर सकते हैं। विकलांग पेंशन जो भी चीज़ करना है हर एक चीज़ होगा। तो ये रहा हमारा वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।